Hello everyone, welcome again to learn with Itiman. तो देखिए क्लास सेवन के क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं हम लोग और आज हम करने वाले हैं सेवन चैप्टर आज़ादी का आंदोलन और rajasthan. तो बिल्कुल समय को ना बर्बाद करते हुए क्वेश्चन को ध्यान से देखना है और उसका आंसर देने की कोशिश करना है। भारत में एक संगठित किसान आंदोलन की शुरुआत का श्रेय किसे दिया जाता है? भारत में एक संगठित किसान आंदोलन किसे कहा जाता है? तो वह मेवाड़ का जो बिजोलिया किसान आंदोलन है उसे ही कहते हैं एक संगठित किसान आंदोलन, जो कि बहुत टाइम तक चलता रहा था, लगभग 44 सालों तक चला ये आंदोलन। और देखिए सबसे बड़ी बात कि ये एक अहिंसात्मक आंदोलन था, इसमें कोई भी हिंसा नहीं हुई थी। बिजोलिया किसान आंदोलन कितने वर्षों तक चला? तो यह आंदोलन 44 वर्षों तक चला था। बिजोलिया किसान आंदोलन का संबंध किस जिले से था? तो इस आंदोलन का संबंध जो है वह था भीलवाड़ा जिले से, ठीक है। और भीलवाड़ा जिले में ही पड़ता है बिजोलिया, तो बिजोलिया किसान आंदोलन का संबंध भीलवाड़ा जिले से रहा। नेक्स्ट देखिए, बिजोलिया किसान आंदोलन किस जाति के द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो इम्पोर्टेंट है, बिजोलिया किसान आंदोलन किस जाति के द्वारा प्रारंभ किया गया था? यह धाकड़ जाति द्वारा प्रारंभ किया गया था। याद रखना है कौन सी जाति है, धाकड़ जाति है। अभी देखिए हाल ही में वीडियो का एग्जाम हुआ था, कल हुआ था और आज भी कुछ बच्चों का एग्जाम चल रहा है। तो देखिए उसमें भी इन बुक्स से ही सारे के सारे क्वेश्चन आए थे। जो कल एग्जाम हुआ था मैं उनकी बात कर रही हूँ। तो यहाँ जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे इतिहास के, सभी के सभी इन बुक से ही पूछे गए थे, तो इसीलिए इन बुक्स को पढ़ना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फाइव, बिजोलिया किसान आंदोलन का प्रथम चरण क्या था? तो यह आंदोलन अठारह सौ सत्तानवे से लेकर 1941 तक चलता है, 44 सालों तक, जिसमें पहला चरण रहा अठारह सौ सत्तानवे से 1914 तक। बिजोलिया किसान आंदोलन का दूसरा चरण क्या रहा? तो दूसरा चरण 1914 से 1923 तक रहा। और इसका जो तीसरा चरण रहा बिजोलिया किसान आंदोलन का, वह रहा 1923 से 1941 तक, ठीक है। यानी याद रखना है आपको अठारह सौ सत्तानवे में प्रारंभ होता है और 1941 तक चलता है। किसने बिजोलिया के किसानों पर चौरासी प्रकार के कर लगाए थे? तो देखिए अठारह सौ सत्तानवे में राव कृष्ण सिंह आता है और वह बिजोलिया के किसानों पर चौरासी प्रकार के कर लगाता है और यहीं से आंदोलन प्रारंभ हो जाता है। चौरासी प्रकार के कर की शिकायत नानजी पटेल और ठाकरी पटेल ने किससे की थी? याद रखना है बहुत अच्छे तरीके से, चौरासी प्रकार के कर की शिकायत जो है नानजी पटेल और ठाकरी पटेल ने की थी। किससे की थी? मेवाड़ के महाराणा से की थी, ठीक है। याद रखना है महाराणा के पास जो है वो कौन गए थे?
नानजी पटेल और ठाकरी पटेल। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टेन, शिकायत से नाराज होकर राव कृष्ण सिंह ने कौन सा कर लगा दिया था? तो यहाँ उसने एक और कर लगा दिया था, चंवरी कर, ठीक है। चौरासी कर पहले से ही लगे हुए थे और नाराज होकर उसने एक और कर लगा दिया, चंवरी कर। क्वेश्चन इलेवन है, बिजोलिया के किसानों पर तलवार बंधाई कर किसने लगाया? तो तलवार बंधाई कर पृथ्वी सिंह ने लगाया था। वहीं चंवरी कर किसने लगाया था? कृष्ण सिंह ने लगाया था। बिजोलिया किसान आंदोलन के पहले चरण में किसानों ने किसके नेतृत्व में अध्यक्षता की थी? तो जो पहला चरण होता है अठारह सौ सत्तानवे से 1914 ईस्वी तक, ठीक है, तो इसमें किसानों ने साधु सीतारामदास, फतेहकरण चारण और ब्रह्मदेव के नेतृत्व में जो कृष्ण राव था उसकी इस कार्रवाई का विरोध किया था और नेतृत्व यहाँ किया था। विजय सिंह पथिक ने 1917 में किसकी स्थापना की थी? तो दूसरा चरण जो है इसमें शामिल होते हैं विजय सिंह पथिक, और विजय सिंह पथिक जो है यहाँ पर ऊपर माल पंच बोर्ड की स्थापना करते हैं। याद रखिएगा, ऊपर माल पंच बोर्ड किससे संबंधित है? बिजोलिया किसान आंदोलन से। इसकी स्थापना करने वाले थे विजय सिंह पथिक। इन्होंने 1917 ईस्वी में ऊपर माल पंच बोर्ड की स्थापना की थी और ये बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व भी कर रहे थे। वहीं पर बिजोलिया किसान आंदोलन के दूसरे चरण में किसने नेतृत्व किया? हालांकि नेतृत्व जो है कर रहे थे विजय सिंह पथिक, लेकिन बाद में ये माणिक्यलाल वर्मा को भी अपने साथ ले लेते हैं और फिर ये भी इसका नेतृत्व करते हैं। बिजोलिया किसान आंदोलन के तीसरे चरण में नेतृत्व किसने किया? तो तीसरे चरण में जमना लाल बजाज ने किया। तो चलिए थोड़ा सा रिवाइज करा देते हैं। पहले चरण में साधु सीताराम, फतेहकरण चारण और ब्रह्मदेव थे अठारह सौ सत्तानवे से 1914 तक। दूसरा जो चरण होता है 1914 से 1923 तक, तो उस समय विजय सिंह पथिक और माणिक्यलाल वर्मा थे। तीसरा जो चरण होता है वह होता है 1923 से 1941 तक, और इस समय नेतृत्व कर रहे हैं जमनालाल बजाज। 1941 में मेवाड़ के प्रधानमंत्री राघवाचारी के आदेश से किसे बिजोलिया भेजा गया? तो यहाँ पर राजस्व मंत्री मोहन सिंह मेहता। कौन है जो राजस्व मंत्री था? डॉक्टर मोहन सिंह मेहता, ये बिजोलिया जाते हैं। किसके आदेश पर? राघवाचार्य के आदेश पर। राघवाचार्य कौन थे? 1941 में मेवाड़ के प्रधानमंत्री रहे राघवाचार्य।
बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित महिलाएं कौन सी हैं? पूछा जा सकता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। अंजना देवी चौधरी, नारायणी देवी वर्मा, रमा देवी, ये सभी जो महिलाएं थी ये किसान आंदोलन से संबंधित रही हैं। किस किसान आंदोलन से? बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित रही हैं। नेक्स्ट देखिए, बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो यहाँ पर नेतृत्व किया था विजय सिंह पथिक के आदेश पर राम नारायण चौधरी ने। बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व करने वाले थे राम नारायण चौधरी। ट्रेंच कमिश्नर का संबंध किस किसान आंदोलन से था? ट्रेंच कमिश्नर का संबंध किस किसान आंदोलन से था? तो यह बेंगू किसान आंदोलन से था। अब यहाँ पर तो आप लोग आंसर जो है वो सही देंगे, लेकिन ये चीजें जब एग्जाम में आ जाती हैं तो वहां हो जाते हैं आप कंफ्यूज, ठीक है। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ कि आप लोग यदि नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स बनाइए, जहां से भी कर रहे हैं करिए, लेकिन इनको बार-बार रिवाइज करिए। ट्रेंच कमिश्नर का संबंध जो है, यदि बूंदी किसान आंदोलन आ गया, बिजोलिया किसान आंदोलन आ गया, अलवर किसान आंदोलन आ गया, ठीक है, बेंगू किसान आंदोलन आ गया, तो वहां पर आप किस पर निशान लगाएंगे? बेंगू किसान आंदोलन पर लगाएंगे। कंफ्यूज होकर बच्चे जो है वो बूंदी किसान आंदोलन भी कर सकते हैं, क्योंकि याद नहीं रहता है। सभी आंदोलन जब एक साथ पढ़ते हैं तो हो जाते हैं कंफ्यूज। तो इसीलिए जरूरी है वीडियो को बार-बार सुनना और खुद के नोट्स जो है वो बनाना। ट्रेंच कमिश्नर ने कहाँ के किसानों पर गोलियां चलाने का आदेश दिया? तो ट्रेंच कमिश्नर ने गोविंदपुरा के किसानों पर गोलियां चलाने का आदेश दिया था, ठीक है। और यहाँ पर बेंगू किसान आंदोलन जो हुआ था उस समय गांव का नाम क्या था? गोविंदपुरा। और बिजोलिया किसान आंदोलन के समय गांव था गिरधरपुरा, ठीक है। रूपा जी और कृपा जी का संबंध किस किसान आंदोलन से है? रूपा जी और कृपा जी का संबंध किस किसान आंदोलन से है? तो ये बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित है, ठीक है। थोड़ा सा रिवाइज करिए। नानक जी पटेल और ठाकरी पटेल, ठीक है, नान जी पटेल और ठाकरी पटेल बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित हैं। और यहाँ पर जो दो किसान हैं रूपा जी और कृपा जी, ये हैं बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 22, तिरपन में से कितनी मांगे बेंगू किसान आंदोलन में पूरी की गई थी? तो कितनी मांगों को पूरा किया गया था? तो यहाँ पर देखिए 34 मांगे जो हैं वो मान ली गई थी, ठीक है। बूंदी किसान आंदोलन कब हुआ? बूंदी किसान आंदोलन कब हुआ? तो यह आंदोलन 1926 ईस्वी में हुआ था।
बूंदी किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो हमने देखा कि बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? रामनारायण चौधरी ने। वहीं बूंदी किसान आंदोलन का नेतृत्व किया पंडित नैनू राम और रामनारायण चौधरी और हरू भाई किंकर ने। नेक्स्ट देखिए, बूंदी के बारण में पुलिस द्वारा चलाई गई गोलियों में कौन शहीद हुए थे? तो बूंदी के जो बरण था उसमें पुलिस द्वारा चलाई गई गोलियों में शहीद हुए थे नानक भील। ठीक है, याद रखना है कौन शहीद हुए थे बरण में? तो बरण में शहीद हुए थे नानक भील। अलवर किसान आंदोलन कब हुआ था? अलवर किसान आंदोलन कब हुआ था? तो यह आंदोलन 1921 ईस्वी में हुआ था। तो अलवर राज्य में क्या हुआ था कि जंगली सुअर जो हैं बहुत ज्यादा बढ़ गए थे और किसानों की फसल जो है उसको नुकसान पहुँचा रहे थे और इसी वजह से किसानों ने यहाँ आंदोलन किया था 1921 ईस्वी में। अलवर किसान आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? तो यहाँ जंगली सुअरों का बढ़ना इसका मुख्य कारण था। अलवर किसान आंदोलन के समय अलवर के शासक कौन थे? तो अलवर किसान आंदोलन के समय अलवर के शासक थे महाराजा जयसिंह। पूछा जा सकता है एग्जाम में, अलवर किसान आंदोलन के समय जो महाराजा थे वह थे जयसिंह। अलवर किसान आंदोलन में कहाँ पर सैकड़ों किसानों पर गोलियाँ चलाने का आदेश दिया गया? तो यहाँ नीमूचना जो है, यहाँ पर नीमूचना गाँव में एक सभा का आयोजन हो रहा था, तो वहाँ पर किसानों पर गोलियाँ चलाने का आदेश दिया गया था। नीमूचना कांड को महात्मा गांधी ने किसकी संज्ञा दी थी? नीमूचना कांड को महात्मा गांधी ने किसकी संज्ञा दी थी? तो इसे जलियांवाला बाग हत्याकांड की संज्ञा दी थी। किसने? महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने इसे rajasthan का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा था। जयपुर राज्य का सबसे बड़ा ठिकाना कौन सा था? जयपुर राज्य का सबसे बड़ा ठिकाना था सीकर। ठीक है, याद रखना है, जयपुर राज्य का सबसे बड़ा ठिकाना कौन सा था उस समय? सीकर था। सीकर आंदोलन के समय सीकर के शासक कौन थे? सीकर आंदोलन के समय सीकर के शासक कौन थे? तो यहाँ कल्याण सिंह जो थे वह सीकर के शासक थे सीकर किसान आंदोलन के समय में। किस किसान आंदोलन की चर्चा लंदन के हाउस ऑफ कॉमन्स में हुई? अब देखिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है और आगे भी पूरी पूरी आने की संभावना रहती है कि यह सीकर किसान आंदोलन ही था जिसकी चर्चा लंदन के हाउस ऑफ कॉमन्स में हुई थी। सीकर किसान आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो यहाँ पर सरदार हरलाल सिंह, नेतराम सिंह, पृथ्वी सिंह गोठड़ा, ये सभी नेता थे जो कि इस आंदोलन से जुड़े थे।
चिड़ावा में किसने सेवा समिति का गठन किया था? चिड़ावा में किसने सेवा समिति का गठन किया था? तो मास्टर कालीचरण द्वारा जो है चिड़ावा में सेवा समिति का गठन किया गया था। ठीक है, चिड़ावा में मास्टर कालीचरण द्वारा सेवा समिति का गठन किया गया था। तो यहाँ पर जो किसान आंदोलन थे वो आपके पूरे होते हैं इस चैप्टर के अकॉर्डिंग। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जनजाति आंदोलन के बारे में पढ़ने वाले हैं। और ये क्वेश्चन आंसर जो है वो आपके लिए रामबाण है, पूरा चैप्टर कवर करते हैं। इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो आप लोगों को किसी भी गाइड से नहीं मिलने वाले हैं। आपको इन बुक्स को पढ़ना जरूरी है। इतना पढ़िए, इतना पढ़िए कि आप किसी भी एग्जाम में बैठेंगे वहाँ इन्हीं में से क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में हर बार पूछा जाता है और पूछा भी जाएगा। इन्हीं बुक से क्वेश्चन बनते हैं। जब भी कोई चेकिंग होती है आंसर की तो यहीं से क्वेश्चन के आंसर चेक होते हैं। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.